हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको SP tube YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि अगर मान लीजिए आप aadhar card PVC वाला ऑर्डर किए हैं, जैसे कि आप ऑर्डर aadhar card PVC किए हैं, तो आप उसका स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि कहाँ तक पहुँचा आपका aadhar card, प्रिंट हुआ या नहीं हुआ, आपको कब मिलेगा। आपका लगभग पाँच या दस दिन हो गया और आपका aadhar card अभी तक आपको मिला ही नहीं, तो आपके मन में घबराहट हो रही है। तो आप कैसे पता करेंगे कि आपका aadhar card कब मिलेगा और कब तक आपके यहाँ पहुँचेगा? तो आज की वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि हमारा aadhar card कहाँ तक पहुँचा, प्रिंट हुआ या नहीं। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊँ आप तक पहुँचे तुरंत। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप U I D A I dot G O V dot in के वेबसाइट पे ओपन हो जाएंगे। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूं, वहां से जाके आप डायरेक्ट ओपन हो सकते हैं और आप अपने PVC Aadhar card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद, इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपको बहुत सारी ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वी I D generate, ठीक है, और यहाँ पे लॉक अनलॉक आधार, यहाँ पे देखिए bank सीडिंग स्टेटस, और यहाँ पे देखिए order Aadhaar PVC card, और यहाँ पे देखिए check Aadhaar PVC card order status. तो हमको यही चेक करना है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इंटर S R N number आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना S R N number fill कर देंगे। जो भी आपका एस आर एन नंबर हो यहाँ पे आपको फिल कर देना है और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड फिल कर देना है। दोस्तों S R N number fill करने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों एस आर एन नंबर आपको उस टाइम मिला होगा जब आप अपना aadhar card, जब आपने PVC Aadhar card को ऑर्डर किया होगा, पेमेंट स्लिप पे आपको एस आर एन नंबर देखने को मिल जाएगा। वहाँ से आप देख के एस आर एन नंबर आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप कि एस आर एन नंबर मैंने जब डाला तो यहाँ पे देखिए ऑर्डर डेट यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे देखिए हमारा 20 जनवरी 2024 को हमने aadhar card PVC के लिए अप्लाई किया था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डेट यहाँ पे शो कर दिया गया है और यहाँ पे देखिए करंट स्टेटस यहाँ पे आपको शो करके बताया जा रहा है कि प्रिंट कंप्लीटेड, मतलब हमारा aadhar card जो PVC वाला कार्ड है वो प्रिंट होके रेडी हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे देखिए you can track your order at, मतलब W W dot India post dot G O V dot in के वेबसाइट पे आपको यहाँ पे क्लिक करके आप india post के माध्यम से आप ऑर्डर को ट्रैक कर सकते हैं कि कहाँ तक पहुँचा है, कहाँ तक नहीं पहुँचा है, आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हमारा डेट ऑफ डिस्पैच यहाँ पे लिख दिया गया है, यानी 1 फरवरी 2024 को हमारा PVC Aadhar card डिस्पैच हो चुका है, प्रिंट होके रेडी होके डिस्पैच भी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे हमारा 1 फरवरी 2024 को ऑर्डर डिस्पैच हो चुका है, मतलब हमारे यहाँ पहुँचाए जाने के लिए डिस्पैच हो चुका है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपका ऑर्डर कहाँ है या नहीं है, ठीक है। और आप यहाँ से क्लिक here पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए W W dot India post dot G O V dot in के वेबसाइट पे यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है।
दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ओपन होकर स्टेटस चेक कर सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए कंसाइनमेंट नंबर पूछा जा रहा है और यहाँ पे रेफरेंस नंबर पूछा जा रहा है और यहाँ पे कंप्लेंट नंबर भी पूछा जा रहा है, ठीक है, ट्रैक करने के लिए। तो आपके पास जो भी नंबर है वहाँ पे आप फिल कर देंगे और यहाँ पे कैप्चा कोड को फिल कर देंगे और यहाँ पे देखिए ट्रैक नाउ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे देखिए 1 फरवरी 2024 को पार्सल प्रोसेसिंग सेंटर बेंगलुरु से यहाँ पे आइटम बुकड हो चुका है, ठीक है, मतलब हमारा बुक हो चुका है भेजने के लिए, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप एक ही तारीख के डेट में हमारा आइटम डिस्पैच्ड हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आपको सारी ट्रैक स्टेटस आपको बता दिया गया है। और यहाँ पे देखिए हमारा 5 फरवरी 2024 यानी पोस्ट ऑफिस में हमारा आइटम डिलीवर्ड हो चुका है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारा आइटम डिलीवर्ड दिखा रहा है, लेकिन अभी हमको मिला नहीं है। तो इसको आप पोस्ट ऑफिस में जाके आप पता कर सकते हैं कि आपका आइटम आ चुका है, मतलब आपका ऑर्डर मिला है या नहीं मिला है, वहाँ पे आप जाके एक बार पता कर सकते हैं। यानी यहाँ पे बताया जा रहा है कि 5 फरवरी 2024 को हमारा ऑर्डर डिलीवर्ड कर दिया गया है, मतलब आइटम यहाँ पे डिलीवर हो चुका है एड्रेस पे, ठीक है, बट हमको मिला नहीं है। तो एक बार आप पोस्ट ऑफिस में जाके पता कर लीजिए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप पोस्ट ऑफिस में जाके आप अपने ऑर्डर के बारे में स्टेटस चेक कर सकते हैं, तो आपको वहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने PVC Aadhar card की स्टेटस चेक कर सकते हैं और आप अपने आधार को पा सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, दिल से।